हेलो दोस्तों, Kamlesh Electrician में स्वागत है। आज का टॉपिक दोस्तों, कल का जो हम लोग वीडियो जो एक वीडियो बनाए फर्स्ट पार्ट, तो उसका आज जो दूसरा पार्ट जो बनाने वाले हैं, तो इसके बारे में आपको पहले ही बता देते हैं कैसे तरीके से इसको बनाना है।
दोस्तों आपको समझ नहीं आता वीडियो, हम जहाँ पर इसका जो पहला पार्ट जो हमारा डीएन हुआ था वहाँ से स्टार्टिंग करते हैं। देखिए यहाँ पर हम लोग लक्स लगा रहे थे, ये लक्स लगाने के बाद हम लोग कटआउट पर लगाएंगे, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस जो आपको बताते हैं कैसे तरीके से इसको लक्स लगाना है। ठीक है दोस्तों।
दोस्तों हमारा पहला नंबर का फेस जो है लगा दिए, उसके बाद दूसरा नंबर लगाएंगे, तीसरा नंबर। यहाँ पर वीडियो बनाना नहीं बन रहा है क्योंकि रोड पॉइंट है तो नॉइज़ ज़्यादा आ रहा है। देखिए यहाँ पर हमारा तीनों कटआउट का जो है पोल हमारा कनेक्शन हो गया। और देखिए हम लोग यहाँ पर न्यूट्रल भी जम्फर कर दिए। तो हम यहाँ पर सिंगल फेस अभी जो हमारा सप्लाई है उसको यूज, यहाँ पर हमारा मीटर से कनेक्शन हमारा इनपुट हो गया। पहले आपको ये वाला पॉइंट बताया, यहाँ दोनों भी कनेक्शन हो गया। देखिए आर वाई वी, ठीक है, ये हम लोग तीनों फेस का तीनों कनेक्शन कर दिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर हमारा कनेक्शन पॉइंट है, आर वाई वी का तीनों फेस लग गया, हमारा आउटपुट है, ये हमारा इनपुट है। इसमें कटआउट लगाएंगे सौ एम्पियर का। देखिए इस तरीके से कटआउट जो हमारा लगाना है यहाँ पर, और ये हमारा कटआउट जो हमारा रेडी हो गया, देख सकते हो। कटआउट इस तरीके से लगाते हैं क्योंकि यहाँ 3 Phase का मीटर जो है इस तरीके से लगा के अपन यहाँ पर पॉइंट करते हैं आउटपुट का, और लक्स में करते हैं ये न्यूट्रल पॉइंट ऐसा। तो हमारा कटआउट का जो वायर है देख सकते हो, आर आर वाई, देखिए आर वाई वी हमारा तीनों फेस का पॉइंट है जो हमारे मीटर से देखिए हम लोग पॉइंट लेके आए हैं आउटपुट से, ये केबल है। तो हम इसको जो है पैनल में लगाने वाले हैं। यहाँ पर न्यूट्रल भी हमारा ये जो ब्लू कलर का न्यूट्रल पॉइंट है देख सकते हो। तो यहाँ पर सिक्स एम एम का वायर है, तो ये जो हम लोग लगाने वाले हैं पैनल पे, ये हम लोग पैनल को पहले यहाँ पर हैंगिंग करेंगे। यहाँ पर देखिए यहाँ पर स्क्रू पॉइंट है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो हम लोग फास्टनर लगाने वाले हैं, चार पॉइंट है, ये ऊपर दो है, नीचे नीचे में दो पॉइंट है यहाँ, तो उसमें फास्टनर लगाएंगे। उसके बाद जाम करके और बताते हैं कहाँ पर इसको लगाना है। देखिए यहाँ पर हम पहले कल पहले पार्ट में क्या किए थे, पहले वायरिंग को हम लोग यहाँ पर ढूंढे थे, दुकान का कितना भी पॉइंट है उस हिसाब से अपन को पॉइंट को बाहर किए हैं। देखिए यहाँ पर पॉइंट है, ये सब एसी का पॉइंट है। पॉइंट है यहाँ पर एक और वायर, जितना भी पॉइंट है यहाँ पर देख सकते हो, येलो वायर और जो ग्रीन कलर का वायर है। तो ये हमारा पैनल जो इस जगह हम लोग फिटिंग करेंगे तो इसमें कनेक्शन करेंगे, कैसे करेंगे आपको बता देते हैं। इसमें पहले आपको पैनल जो फिटिंग करके बताते हैं और इसके लिए क्या क्या सामान चाहिए वो आपको बताते हैं। हमारे पास यहाँ पर है फास्टनर, देख सकते हो यहाँ पर फास्टनर जो है नट बोल्ट फास्टनर है हमारा, और ये छः इंची का फास्टनर है। इसको कैसे तरीके से लगाना है, जैसे कि ये फास्टनर इसको दीवार में ठोके, उसके बाद ये लॉक जो है पिन को लॉक करना है, हमारा फास्टनर जो है यहाँ फैल जाएगा और ये लॉक हो जाएगा। और उसके लिए चाहिए अपने को मशीन, हैमर मशीन चाहिए, और बीड जो हमारा फास्टनर के हिसाब से बीड चॉइस करना है। और ये हैमर मशीन देख सकते हो, ऐसे तरीके से हैमर मशीन चाहिए उसके। देखिए दोस्तों हैमर बीड हम लोग यहाँ पर लगा दिए, दस नंबर का बीड है हमारा। और देखिए यहाँ पर हम लोग पैनल को पहले रखें, उसके बाद मार्किंग की, यहाँ देखिए पॉइंट में मार्किंग की है यहाँ पर और यहाँ पॉइंट में। और इसको देखिए यहाँ पर फास्टनर जो हमारा इसी फास्टनर लगाना है, कैसे तरीके से लगाना है, पहले पर होल करना है अपने को मशीन से, और जितना भी यहाँ पर टेप लगाए उस हिसाब से अपने को होल करना है। देखिए यहाँ पर एक होल हो गया, तो इस हिसाब से अपने को ये जो फास्टनर है यहाँ पर लॉक करके इसको ठोकना है, ठीक है। तो अभी हल्का सा इसको बाहर और कर लेते हैं। देखिए देखिए इस तरीके से इसको लॉक कर देना है। उसके बाद जो है यहाँ पर जो है इसका पिन है, इसको पिन को अंदर डालना है, तब ये रेडी हो गया। और इसको नट से हम लोग ठोक दिए, इसको बाहर कर दिए एक इंची करीब। और उसके बाद देखिए यहाँ पर दूसरा नंबर है। पर जो है फास्टनर जो लगाना था और फास्टनर भी लगा दिए, ये जो पैनल जो है इसको भी फिटिंग कर दिए और नट अच्छे तरीके से टाइट कर दिए, चारों फास्टनर जो टाइट जो कर दिए। यहाँ पर देखिए फास्टनर किस तरीके से इसको लगाया और हल्का सा भी उन्नीस बीस होगा तो हमारा जो पैनल बॉक्स नहीं लग पा रहा था, देख देखिए होंगे आप। तो देखिए कैसे तरीके से इसको फिटिंग किए और हमारा पैनल तो फिटिंग हो गया कंप्लीट। उसके बाद देखिए ये वाला जो नट बोल्ट चारों टाइट कर दिए। उसके बाद देखिए हमारा वायर था, तो हम वायर कैसे तरीके से इसको एक बोर्ड डिवाइडेड करने के लिए एक बोर्ड लगा दिए, पीवीसी बोर्ड बारह मॉडलर का। और देखिए ये जितना भी पॉइंट है इधर का जो पॉइंट जा रहा है हमारा दुकान का है, एसी पॉइंट और जो हमारा फेस लाइन। और देखिए इनपुट जो है हमारा चार वायर देख सकते हो रेड, हम इसमें भी मार्किंग कर दिए, एक एक करके लिखे यहाँ पर आपको बताएँ, लास्ट स्टार्ट में लिखें। और यहाँ पर फेस जो है आर वाई फेस हम लोग बना पर हम लोग पहले मार्किंग कर दी एक एक करके वायर को चेक करने के लिए। उसके बाद देखिए आर फेस लिख दिए, Y phase, neutral, पी एस और अर्थिंग कौन सा है वो सब लिख के रखे हैं, देख सकते हो यहाँ पर। और उसके बाद आपको बताएंगे इसको कैसे तरीके से इसको फिटिंग करना है और कैसे तरीके से इसको वायरिंग करना है, आपको बताएंगे कैसे तरीके। पहले हम लोग इसको पाइपलाइन करके ना यहाँ पर हमारा हॉल पॉइंट है इनपुट, और देखिए यहाँ पर हमारा इनपुट है और ये यहाँ पर। उसके बाद हमारा पहले तो ये वायर ले जाते हैं और उसके बाद आपको डब्बा खोल के बताएंगे, इसका चाबी में लॉक है, उसको खोलते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे वायरिंग कैसे करना है इसका। देखिए दोस्तों, हम लोग पूरा बोर्ड पे वायरिंग कर दी है, फ्लेक्सिबल पे लगा दी। यहाँ पर इनपुट हमारा आउटपुट लाइन है, ये हमारा दुकान का। तो देखिए यहाँ पर वायर आ गया, इसको अच्छे तरीके से टाइप मार के यहाँ पर पूरा मार्किंग कर दी, लिख भी दिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर हमारा इनपुट पॉइंट है, इसमें भी पाइप लगा के इसमें इनपुट करना है। यहाँ पर होल है दो, तो इसमें एक जनरेटर का करेंगे, एक हमारा पॉइंट का। तो यहाँ पर देखिए ऐसे तरीके से इसको हमारा माइनस प्लस जो है यहाँ पर लिखा हुआ है, आर वाई वी लिखा हुआ है, उसको हम लोग यहाँ पर लक्स लगाएंगे। ये तीन टर्मिनल में हम लोग को डालना है, वाई वी डालेंगे इसमें, उसके बाद न्यूट्रल पॉइंट यहाँ डालेंगे और इसके बाद हमारा पैनल का इनपुट कनेक्शन हो जाएगा। उसके बाद जितना भी कनेक्शन आउटपुट का एमसीबी पॉइंट में करेंगे उसको बताते हैं कैसे। हमारा केबल बाहर हो गया पीवीसी का, इसको डबल कोटिंग करना है क्योंकि हमारे लक्स में आसानी से जो है ये टाइट फिटिंग हो जाए, नहीं तो यहाँ पर लूज कनेक्ट हो जाएगा। वायर इसका पीवीसी बाहर कर दिए और यहाँ पर ब्लू कलर का वायर बचा है हमारा न्यूट्रल पॉइंट, उसको भी छीलते हैं। और देखिए यहाँ पर हमारा भांचा ही है और इसको वायरिंग सीखना था तो हमारे पास आया, बहुत दिन से काम कर रहा है ये। और देखिए वायर केबल कैसे तरीके से छिलता है, और ये वायर नहीं छिलाता तो मुंह से छिल के दिखाएगा, अभी देखना आपको कुछ देर के बाद। अब आसानी से हो गया है तो नहीं ये इसको नहीं छिला, नहीं बाकी वायर को मुंह से छिला हुआ है और इसको बाकी को प्लास से। तो इसमें देखिए अब, अब यहाँ पर हम लोग लक्स लगाएंगे, जो हमारा पैंतीस एम एम का कौन सा लक्स लाए हैं देखते हैं, पैंतीस एम एम का होगा। देखिए इस तरीके से वायर को मोड़ना है और इसमें लक्स में लगाना है, ठीक है। ये हम लोग इसीलिए लंबा उसको दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा काम नहीं है इसलिए हम लोग पंचिंग टूल्स लेके नहीं आए। इसको पंचिंग करना है, आप मेरे वीडियो पर देख सकते हो एक 3 Phase panel था, उसमें पंचिंग टूल से यूज किया गया है। कितने एम एम का पंचिंग टूल उस हिसाब से अपने को पंचिंग करना रहता है। ये हम लोग हथौड़ी से इसको जाम करेंगे और जैसे तरीके से जैसे कि तीनों फेज जैसे ये चार लॉक से चारों पॉइंट को ऐसे लगाएंगे, चारों पॉइंट, और दो हथौड़ी चाहिए अपने को। और कल पहले वीडियो में आपको बताया कैसे तरीके से लॉक्स करना है, वैसे तरीके से इसको भी लॉक्स करना है। देखिए इस तरीके से यहाँ पर लक्स को लगा जाता है और उसके बाद हम इसको पंचिंग करेंगे, हम लोग हथौड़ी से और सुम्बा से पंचिंग करेंगे। देखिए ऐसा हथौड़ी चाहिए अपने को दो, और एक बंदा भी चाहिए अपने को पकड़ने के लिए। उसके बाद देखिए पंचिंग करेंगे इसको, जितना भी वायर बाहर आया वो सब अंदर हो जाएगा यहाँ।
पर पंचिंग कर दिए सबको और उसके बाद हम लोग एक एक वायर को यहाँ पर टेपिंग करेंगे पूरा सिग्नल के हिसाब से, वायर के हिसाब से। जैसे कि यहाँ पर ब्लू है तो ब्लू कलर का तो हमारे पास टेप नहीं तो ग्रीन मारेंगे। उसके बाद न्यूट्रल को ब्लैक करेंगे, यहाँ पर न्यूट्रल पॉइंट है, इसको ब्लैक कर देते हैं। और पूरा एक एक वायर को जितना भी कलर जोन सा भी वायर रहता है वो इस कलर का हम लोग टेप लेके आए हैं, ताकि अपने को पूरा आसानी से पता रहे कभी भी 3 फेस। जैसे कि देखिए यहाँ पर भी हुआ है बस बार पर कनेक्शन, हर जगह वैसे ही यूज किया गया है। माइनस प्लस जो हमारा आर वाई वी का हमारे में हमारा कनेक्शन करेंगे कैसे तरीके से आपको बताते हैं। यहाँ पर पॉइंट है हमारा जो लक्स पॉइंट है, आप इसको लिए टीप आना चाहिए अपने को। हम टीप आना यूज करते हैं यहाँ के लिए। फिट पाने में क्या होता है, आसानी से टाइट नहीं होता, तो हम लोग टीप आने से यूज करेंगे। इसे टीप आना चाहिए अपने को। और जो जो कलर का हमारे पास देखिए वायरिंग यहाँ पर आर वाई वी वैसे तरीके से यहाँ भी लगाते हैं। यहाँ पर हमारा आर फेस का ये है रेड वायर, तो रेड वायर को यहाँ लगाते हैं। और देखिए हमारा एम सी सी बी में अपन नीचे से चाहे ऊपर से कहीं से भी इनपुट कर सकते हैं। इसमें क्या है, एम सी बी में, एम सी सी बी में कहीं से भी नीचे से ऊपर से करोगे तो वही ऑपरेट करेगा। क्या कि ये लूज कनेक्ट नहीं होता, क्योंकि कंपनी वाले लोग भी लग, लगा के भेजें तो हम भी इसमें लक्स जो है अच्छी तरीके से लगाते हैं यहाँ पर, ताकि यहाँ पर स्पार्किंग होने का चांस नहीं रहेगा हमारा। तो हम लोग ग्रीन टेप लगाए हैं इसमें, तो इसको जो है हम लोग इसको ठीक है, और देखिए यहाँ पर उसके बाद 10 नंबर का टीप आना ले लेते हैं और इसको एक एक करके इसको टाइट करते हैं, क्योंकि ये वाला टीप आने से बहुत आसानी से हमारा टाइट हो जाता है। देखिए आर वाई वी कनेक्शन हो गया और बच गया हमारा टर्मिनल हमारा न्यूट्रल पॉइंट का। ठीक है, देखिए यहाँ पर न्यूट्रल पॉइंट है, यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, इसको हम लोग यहाँ पर डालेंगे जहाँ पर हमारा चेंजवर का इनपुट आएगा लाइन हमारा। तो दोस्तों हर समय जो है न्यूट्रल जो है, क्योंकि यहाँ पर कटआउट और ये डायरेक्ट ही रहता है, कहीं भी हम लोग एमसीबी में कहीं भी न्यूट्रल पॉइंट को यहाँ नहीं लगाते, मेन लाइन आता है तो, क्योंकि न्यूट्रल डिस्कनेक्ट होने के बाद क्या होगा आपको पता है, यहाँ पर 440 हो जाएगा, इसलिए न्यूट्रल को कभी भी एमसीबी में कहीं भी कनेक्ट नहीं करते हम लोग, यहाँ से स्टार्ट करते हैं और उसके बाद देखिए ये पॉइंट को कनेक्ट कर देंगे, यहाँ चेंजवर से हमारा न्यूट्रल कनेक्ट रहेगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा इनपुट हो गया, हमारा खंभे का लाइन जो पॉइंट हो गया और न्यूट्रल पॉइंट भी कर लिए। और देखिए जितना भी वायर हल्का सा बचा था उसको केबल टाई लगा के इसको अच्छे तरीके से इसको रख दिए। उसके बाद देखिए हमारे पास और बच गया हमारा जनरेटर कनेक्शन। तो यहाँ पर है चेंजवर, हमारे पास 3 फेस लाइन है, ठीक है, और जनरेटर है हमारे पास सिंगल फेस का। तो बहुत जन को सवाल रहता है सिंगल फेस का जो है जनरेटर को कैसे कनेक्शन दें हमारे 3 Phase पर, ठीक है। तो आइए आपको बताते हैं यहाँ पर 3 Phase का जो सिंगल फेस का जनरेटर को 3 Phase में कन्वर्ट कैसे करते हैं, आपको बताते हैं किस तरीके से ये चेंजवर है हमारा। और तिरसठ एम्पियर का चेंजवर स्विच है, एचपी कंपनी का देख सकते हो, एचपीएल कंपनी का। और यहाँ पर पहला नंबर में लाइन चलेगा, यहाँ पर देखिए पॉइंट, और दूसरा वाले में जनरेटर। तो दूसरा नंबर का जनरेटर कनेक्शन कैसे करते हैं, यहाँ पर हम लोग देखिए फोर पॉइंट है यहाँ पर, आर देखिए आर वाई वाई वी, ठीक है, ये न्यूट्रल पॉइंट। तो यहाँ पर न्यूट्रल करेंगे और जनरेटर का पॉइंट जो है चेक करके आपको बताएंगे किस तरीके से यहाँ पर लगाना है और पॉइंट कैसे करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर न्यूट्रल करेंगे और तीनों पॉइंट को हम लोग टर्मिनल को एक साथ जोड़ देंगे, तो हमारा हो जाएगा सिंगल फेस का काम करेगा। ये हमारा 3 Phase डिस्कनेक्ट होके सिंगल फेस में आ जाएगा दूसरा नंबर में। देखिए दोस्तों हमारा ये लक्स हम लोग रेडी कर दिए जनरेटर पॉइंट का, और ये सिंगल फेस में बनाया गया है। देख सकते हो यहाँ पर हम लोग कलर तो लगाएं आर वाई वी, तो हमारे एक ही वायर में ज्वाइंट है और न्यूट्रल है, तो हम इसमें कनेक्ट करेंगे। उसके बाद वायर को बाहर लेके जाएंगे, जनरेटर पॉइंट में कनेक्शन करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर हम जनरेटर कनेक्शन का जो पॉइंट है आपको बताते हैं। पहले न्यूट्रल पॉइंट कनेक्ट कर देते हैं, लेते हैं। उसके बाद जितना भी पॉइंट कनेक्शन है वैसे ही पॉइंट को अपने को उसी में डालना है, नहीं तो यहाँ पर वायरिंग जो है प्रॉब्लम हो जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर अच्छे तरीके से इसको टाइट कर दिए हम लोग, और आपको दिखा दे सकते हैं यहाँ पर न्यूट्रल पॉइंट है ये वाला, और रे आर वाई वी, और ये पॉइंट हो गया। इसको केबल टाई भी लगा दी। इसके बाद इसका पीवीसी बाहर किए थे, उसको फिटिंग करना है। और ये हमारा मेन कनेक्शन जनरेटर कनेक्शन हो गया। इसको खाली वायर को बस जोड़ना है जनरेटर के वायर पे, उसके बाद हमारा कनेक्शन हो जाएगा। उसके बाद आपके बच गया हमारे घर के जितना भी दुकान का कनेक्शन है, इन्वर्टर पॉइंट, और उसमें जितना भी फेस न्यूट्रल जितना ही जोड़ना है सब इसको ज्वाइन करेंगे अभी। ये पूरा काम होने के बाद देखिए यहाँ पर हमारा एमसीबी कनेक्शन करेंगे। और देखिए यहाँ पर हमारा टर्मिनल है इसमें, तो यहाँ पर टाई मारने के लिए इसको बनाया गया है। देख सकते हो कंपनी वाले ने काफ़ी अच्छे तरीके से इसको वर्क करके बनाया है। देखिए यहाँ पर हम लोग न्यूट्रल न्यूट्रल पॉइंट को हम लोग ले जा रहे हैं, और ये हमारा देखिए येलो वायर और यहाँ पर ग्रीन वायर है, एसी का पॉइंट है। और देखिए यहाँ पर ब्लू कलर का है वो न्यूट्रल पॉइंट है, और दोनों फेज जो है हमारा आर वाई वी, देखिए यहाँ पर एक आर वाई का हमारा फेस है, तो इसको हम लोग एम सी बी में लेके जाएंगे। और बाकी जो यहाँ पर एक यू पी एस का पॉइंट है, इसको भी टाई मार के अभी लेके जाएंगे जहाँ पर हमारे एम सी बी पोल पे। और एक हमारा अर्थिंग का है, अर्थिंग जो हम लोग बॉडी में डालेंगे इसको ऐसे तरीके। देखिए यहाँ पर पूरा लाइन से इसको टाई मारते हुए लेके आना, क्योंकि यहाँ पर इसको टाई मार के यहाँ पर लेके आए। और देखिए हमारे बस बार पर यहाँ पॉइंट है नीचे में, तो बस बार में हम लोग न्यूट्रल जो जम्पर करेंगे। एसी वाला क्या है, यहाँ पर डबल पोल का हमारा एमसीबी पोल है, तो हम क्या करेंगे न्यूट्रल फेस यहीं पर करने वाले हैं। तो ये वायर को यहाँ पर टर्मिनल में नहीं जोड़ेंगे, ये जो हम लोग ब्लू कलर का वायर है ये वाले वायर को टर्मिनल में यहाँ पर जोड़ देंगे बस बार पे। और उसके बाद हमारा फेस देखिए यहाँ पर आर वाले रेड कलर है, वाई वाला हमारा पीला टेप है और ये रेड कलर का जो वायर है हमारा यूपीएस का है, ठीक है। ये अर्थिंग का है, इसको कनेक्शन करेंगे यहाँ पर टर्मिनल पे। यहाँ पर फेस बटा हुआ है देख सकते हैं, और रेड वाले तीन एमसी में लगा है और येलो वाले में तीन में है, और इसके देखिए ब्लू वाले जो हमारा बी वाला फेस है तीन में लगा है। इसको कनेक्शन कैसे करते हैं आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पर हम लोग आर वाले फेस डाल दी, वाई वाला फेस डाल दी सोलह में, और देखिए यहाँ पर रेड वाला जो हमारा फेस है उसमें भी सोलह का डाला हुआ है एमसीबी, और रेड वाला ब्लू जैसे येलो वाले में भी हमारा सोलह का डाला हुआ है। उसके बाद देखिए ब्लू वाले में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लगा नहीं है, ये हमारा इन आउटपुट है यूपीएस का, तो हम क्या करेंगे यहाँ से हमारा इन्वर्टर है तो इससे जो हम लोग लेके आएंगे आउटपुट और इस पॉइंट में लगा देंगे, लगाना है, तब हमारा यहाँ पर यूपीएस में आउटपुट जाएगा। और इनपुट लेंगे यूपीएस सोलह से हमारा इन्वर्टर चार्ज होगा इस पॉइंट में, तो हमारा पॉइंट जो है सर्कल बढ़ जाएगा और एक फेस यहाँ लग जाएगा, ठीक है। ये हमारा हो गया तीनों फेस, और इतना सारे एमसीबी जो है कुछ काम का भी नहीं आएगा, टोटल हमारा चार एमसीबी काम करेगा। उसके बाद एसी का पास एसी तो हम लोग बत्तीस में डाल देंगे लोड, उसके हिसाब से अपन को कनेक्शन करना है। लगा के यहाँ पर पॉइंट कर दिए नीचे की ओर। और, और दोस्तों यहाँ पर हम लोग ऊपर से भी इनपुट कर सकते हैं, नीचे से भी कर सकते हैं। एमसीबी में क्या होता है लिखा नहीं रहता है, यहाँ पर इनपुट आउटपुट कहीं से भी कर सकते हैं, ये हमारा ऑपरेट करेगा सही से। और न्यूट्रल तो हम लोग बस बार पे कनेक्ट कर दिए, और बाकी का एसी का पॉइंट जो न्यूट्रल पॉइंट रहेगा और फेस यहीं से देंगे अपन। और यहाँ पर है इन्वर्टर का पॉइंट लेके आएंगे, यहाँ पर जो बेंड निकाले नीचे से, और ये ग्रीन कलर का अर्थिंग का है, तो हम बॉडी में टाइट करेंगे नट बोल्ट में। चलो लेके चलते हैं, अभी इन्वर्टर वाले कनेक्शन कर रहे हैं हम लोग, बोर्ड लगाए एक पीस, देखिए वहाँ पर बोर्ड लगा रहा है कनेक्शन, उसके बाद यहाँ से कनेक्शन होगा। देखिए यहाँ पर हमारा इन्वर्टर चार्ज के लिए हम लोग कनेक्शन ले आए, ये न्यूट्रल बस बार में ज्वाइंट देंगे, और दो पॉइंट हमारे पास है। देखिए ये टेप लगाए, इसको हम लोग आउटपुट बनाएंगे यूपीएस का हमारा, और ये पीला वाला को इनपुट बनाएंगे। कैसे कर हमारे इनपुट सेक्शन लेना है सोलह में यहाँ पर से, ठीक है। अब कैसे लेंगे आपको बताते हैं। यहाँ पर टाई मार देंगे, उसके ऊपर लेके आएंगे, यहाँ पर इनपुट कर देंगे। कट गया तो यूपीएस का पहले जोड़ देते हैं, यहाँ पर यूपीएस का इन करेंगे एमसीबी में दस एम्पियर में। और देखिए यहाँ पर हमारा इन्वर्टर है, तो इन्वर्टर से हम लोग पावर लेंगे। और देखिए आपको टेस्टर में टेस्ट करके बताते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा सप्लाई है, यहाँ पर हमारा वोल्टेज शो कर रहा है और इंडिकेटर आपको दिख रहा होगा। देखिए तो ये हमारा इनपुट करेंगे इस पोल पे जो दस एम्पियर का एमसीबी है, ये पॉइंट, उसके बाद आउटपुट जा रहा है हमारा पॉइंट में। और उसके बाद हम इन्वर्टर का चार्जिंग पॉइंट का करेंगे सोलह एम्पियर में एमसीबी में। और देखिए यहाँ पर नाप दिए, इसको कटिंग करते हैं।
पर हमारा पॉइंट कर दिए इन्वर्टर, अभी तो लाइट कट गया है, लाइट शो नहीं कर रहा है, मतलब लाइट यहाँ पर डिस्कनेक्ट है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर कनेक्शन कर दिए, एमसीबी उठा देते हैं, अब चार्जिंग होगा हमारा इन्वर्टर। और ये इससे आउटपुट जा रहा है हमारा, मतलब लाइन चल रहा है। और बाकी का एमसीबी कोई काम करनी है। यहाँ टोटल जो है चार पीस का काम है, सोलह सोलह और ये सोलह और दस, ठीक है। ये टोटल पाँच एमसीबी बंद है यहाँ का। उसके बाद ये कनेक्शन यहाँ पर और जितना था वो कर दिए। और बच गया एसी का, उसको माइनस प्लस चेक करेंगे और उसके बाद लगेंगे यहाँ पर डीपी पर। उसके बाद हमारा काम वो कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपको समझेंगे क्या एसी का पॉइंट हम लोग टेस्ट कर लिए और यहाँ पर माइनस प्लस भी बना दिए, देख सकते हो पहला नंबर एसी का और दूसरा नंबर। तो हम देखिए यहाँ पर लोड है, पहला नंबर में डालेंगे और दूसरा नंबर में अभी लिख दिए यहाँ पर। तो इसी यहाँ पर जो है जम्फर करेंगे दोनों पॉइंट में। इसमें जो पॉइंट है देखिए माइनस प्लस ऊपर का और ऊपर में नीचे। यहाँ पर पहला नंबर के एसी का पॉइंट माइनस प्लस जोड़ दिए हमारे रेड वाले फेस पे। उसके बाद येलो वाले फेस में अपन जोड़ेंगे यहाँ पर एसी का दूसरा नंबर फेस, जिसमें यहाँ पर नाम लिखे हैं देख सकते हो। तो इसमें भी माइनस प्लस जोड़ेंगे। यहाँ पर वायर जो है एक का तो नीचे से कंटिन्यू कर दिए, इसको भी नीचे से पोल से जोड़ना है। यहाँ पर पॉइंट हो गया माइनस प्लस ऊपर का एरिया में देखिए यहाँ पर येलो वायर, तो नीचे में भी येलो, यहाँ ब्लैक ब्लैक, इसमें रेड, इधर का भी रेड और ब्लैक यहाँ, ब्लैक यहाँ पर। तो वन और टू हो गया, दो पोल का हमारा बच गया एसी पॉइंट। तो यहाँ पर भी कनेक्शन होगा, तो इसमें जो हम लोग कनेक्शन करेंगे। और बाकी तो आपको समझा ही दिए सिंगल पोल का कैसे तरीके से लिखे हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम लोग मार्किंग कर दी। यहाँ पर यूपीएस आउटपुट है हमारा एमसीबी, जैसे कि यूपीएस में जो शॉर्ट होगा सर्किट यहाँ से काम करेगा। और ये चार्जिंग पॉइंट है हमारा इनपुट। और उसके बाद देखिए यहाँ पर बैक काउंटर है और उसके बाद फ्रंट काउंटर, दो बोर्ड से हमारा सप्लाई आया आर वाई वी, ठीक है। तो ये तीनों फेस को हम लोग बांट दिए और इसके बाद डिस्ट्रीब्यूट हो गया। बस एसी का हमारा दो पोल में कनेक्शन हो रहा है, एक सर्किट होता तो और अच्छे तरीके से यहाँ पर बैलेंस तो बन जाता, ऐसे कोई बात नहीं। यहाँ पर हो गया बैलेंस, हम लोग यहाँ से बना दिए। एसी क्या होता है कंटिन्यू नहीं चलेगा, और जो यहाँ पर जो पॉइंट है ये कंटिन्यू चलेगा, तो इसका बैलेंस हम लोग बना के रखें आर वाई बी। देखिए दोस्तों यहाँ पर पूरा वायरिंग जो हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसको हम लोग ओपन था, इसको बंद करते हैं और लॉक करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा चेंजवर स्विच को ऑफ कर दिए और एमसीबी हमारा एमसीसीबी ऑन है और सब कनेक्शन जो है अच्छे तरीके से हो गया हमारा कंप्लीट। अब कुछ भी कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके पूछ सकते हो कैसे तरीके से कनेक्शन किए इसको। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए वीडियो में, नहीं तो समझ नहीं आएगा तो आपको वायरिंग के बारे में। और देखिए यहाँ पर बस बार पे पूरा कनेक्शन हो गया, एमसीबी भी डिस्ट्रीब्यूट हो गया, एसी का भी कनेक्शन लग गया। और बचा हमारा बंद करना, इसको रिव्यू बनाना। और आपको बताते हैं एम्पियर और कैसे तरीके से इसको ऑफ करना है और लगाना है। देखिए यहाँ पर चेंजवर स्विच है हमारा, इसको जो है बीच सेंटर में आएगा तब लॉक होगा, नहीं तो यहाँ पर।
देखिए दोस्तों यहाँ पर हम लोग लाइन चार्ज कर चुके हैं और आपको एक एक इसको करके बारीकी से आपको समझा देते हैं कौन सा कौन सा काम का आएगा। और हम स्टार्टिंग में आपको लेके आते हैं। यहाँ पर देखिए मेन
एमसीसीबी है हमारा, ये मेन लाइन का हमारा एमसीसीबी है। और उसके बाद देखिए एक हमारा आउटपुट इंडिकेटर है one two three R Y V, ठीक है, ये हमारा तीनों फेस का इंडिकेटर है, तो ये आउटपुट इंडिकेटर बोलते हैं इसको। और उसके बाद देखिए यहाँ पर एक डिजिटल मल्टीमीटर है, यहाँ पर हमारा देख सकते हो, यहाँ पर लोड फ्रीक्वेंसी सब यहाँ पर कैलकुलेट करके यहाँ पर नोट करके बता रहा है नंबर में। देखिए पहला नंबर फेस में हमारा वोल्टेज है, देख सकते हो यहाँ पर वोल्टेज शो कर रहा है 233, ये 200 हमारा 30, और यहाँ पर भी तीसरा नंबर का 233, ठीक है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पर हम इसको एम्पियर बता देते हैं, यहाँ पर एम्पियर देखिए यहाँ पर 2.7 हो रहा है पहला नंबर फेस में, दूसरा नंबर फेस में हमारा 2 पॉइंट हो रहा है, यहाँ तीसरे नंबर में 3.7 हो रहा है, ठीक है। ये तीनों फेस का जो एम्पियर वोल्ट यहाँ पर सब डिजिटल मीटर में सब कुछ बताता है यहाँ पर। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक हमारा जनरेटर कनेक्शन है। पहला नंबर में देखिए यहाँ पर स्टिकर हम लोग यहाँ पर जो स्टिकर नहीं लग के आया था, हम लोग इसको स्टिकर को बनाए, ये स्टिकर खाली डेंजर बोर्ड का आया था। तो स्टिकर देखिए यहाँ पर हम लोग मेन मेन लाइन पहले नंबर में स्टार्टिंग है, मेन लाइन हमारा जो ऑफिस जो लाइन रहता है पहले नंबर में चलेगा। उसके बाद दूसरा नंबर में देखिए जनरेटर कनेक्शन है, तो हमारा दूसरा नंबर यहाँ है, तो ये लीवर को अपने को घुमाना है इधर, तो ये दूसरा नंबर में आ जाएगा, ऐसे तरीके से इसको घुमाना है। उसके बाद ये दूसरा नंबर में पॉइंट हो जाएगा। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा फेस सिलेक्टर है, तो ये क्या काम आता है आपको पता है हुआ। इसमें जो हमारा जैसे कि फेस कट जाता है तो पहला नंबर फेस में है तो हम दूसरा नंबर इसको घुमाएंगे, जैसे कि रेड वाला फेस कट गया तो हम लोग वाई वाला में लेके आना है, तो हम दो नंबर फेस में रख देंगे तो हमारा फेस जो है इसमें आउटपुट मिल जाएगा। तो ये फेस सिलेक्टर उस काम के लिए आता है। वन टू थ्री इसको कल बना के रखें ताकि कोई भी स्टिकर में अपन नंबर देखेंगे तो वन में रखेंगे और इसको टू में रखेंगे में पॉइंट में रखेंगे, क्योंकि ये बैलेंस बनाना है इसका, तो हम वन टू थ्री करके इसको बैलेंस बना के रखें। उसके बाद देखिए हम स्टिकर हमारा जो हम मेरा नाम है इलेक्ट्रीशियन Kamlesh Electrician, इसमें लोगो है, तो इसमें डेट और टाइम डाल के रखें, हमारा नंबर फ़ोन नंबर इसमें ही है। उसके बाद आपको बताते हैं ब्रेकर के बारे में। देखिए एमसीबी ब्रेकर है हमारा, तो हम पहले नंबर स्टार्टिंग देखिए यहाँ पर एसी पॉइंट किए हैं, यहाँ पर भी वन कर दिए, एसी टू रखें यहाँ पर। उसके बाद देखिए दो हमारा पोल खाली है तो हम लोग आर वाई वी का डाल दिए, आर वाई वी. उसके बाद देखिए यहाँ पर हम इसमें पॉइंट नहीं किए हैं, दो में हम लोग आर और वाई में डाले हैं, वी का कनेक्शन नहीं है और नहीं अब दो पॉइंट खाली है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर और एमसीबी हमारा दस एम्पियर सोलह एम्पियर, तो देखिए यहाँ पर फ्रंट काउंटर में पहला नंबर सोलह एम्पियर का पॉइंट है, उसके बाद दो डाउन है, पहला भी डाउन। उसके बाद देखिए तीसरा नंबर दूसरा नंबर फेस का ये आर वाला वाई वाला फेस का देखिए बैक काउंटर इधर का साइड का है। उसके बाद देखिए यूपीएस, यहाँ पर यूपीएस लिखा हुआ है, इन है, तो ये दस सोलह एम्पियर में इन है और आउट है हमारा दस एम्पियर में जो यूपीएस आउट, ठीक है। यहाँ पर ये तो फाइनल फिटिंग हमारा हो चुका और हम लोग स्टिकर भी लगा चुके हैं यहाँ पर और अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। और दोस्तों ये जो वीडियो आपको समझ आ ही गया होगा कैसे तरीके से इसको इंस्टॉलेशन करना है काफ़ी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब शेयर जरूर करना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो पर, थैंक यू.